Hello learners, welcome back to my channel biology with Mansi. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं द यूनिट cellbiology. तो cellbiology में जो हमारा पहला चैप्टर रहता है नीट यूजी के कैटेगरी में, that will be cell the unit of life. तो इसको आज हम स्टार्ट करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो आज का जो हमारा सेशन रहेगा वो बिल्कुल बेसिक रहेगा। इसके अंदर हम इंट्रोडक्शन करेंगे और हम पढ़ेंगे कि Cell Theory क्या होती है। एंड इसके जो नेक्स्ट पोर्शन रहेगा प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल्स, वो हम आने वाली वीडियोस में देखेंगे। तो आज का जो वीडियो रहेगा वो काफी ज्यादा बेसिक रहेगा। फर्स्ट विल बी हम इंट्रोडक्शन देखेंगे सेल क्या होता है, and then, then we will move towards cell theory कि Cell Theory क्या होती है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, अ, कि सेल क्या होता है। सो, सेल की पहले हम डेफिनेशन देखते हैं, जो कि हम काफी छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि cell is called a structural and functional unit of life. Cell is structural and functional unit of life. इसका क्या मतलब है कि जो सेल होता है वो हमारे सभी जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनका स्ट्रक्चर बनाता है। मतलब अगर किसी भी चीज के पास, किसी भी ऑर्गेनिज्म के पास अगर सेल नहीं है तो उसको हम नॉन लिविंग कंसिडर करेंगे। जितने भी हमारे, अ, अर्थ पे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है उन सबके अंदर सेल प्रेजेंट होगा। अगर किसी के पास सेल नहीं है, अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म के पास सेल नहीं है तो उसको हम नॉन लिविंग कंसिडर करेंगे। वी विल से कि हाँ ये नॉन लिविंग है, बट अगर उसके पास सेल है तो उसको हम बोलेंगे लिविंग। तो जो सेल होता है वो किसी भी ऑर्गेनिज्म का स्ट्रक्चरल कंपोनेंट बनाता है, चाहे वो अमीबा हो, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो प्लांट्स हो, एनिमल्स हो, चाहे कितने भी लोअर या हायर ऑर्गेनिजम्स हो, हम सब मिलके किससे बने हैं? सेल से ही हम सब मिलके बने हुए हैं। सेकेंड हमारी डेफिनेशन क्या बोलती है सेल की, कि सेल जो है एक फंक्शनल यूनिट भी है। मतलब हम सब की बॉडी में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जिनके पास भी सेल है, हम सबकी बॉडी में जो सेल होता है वो कोई ना कोई फंक्शन परफॉर्म करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारे, अगर मैं ह्यूमन बॉडी की बात करूँ तो हमारे अंदर मान लो देयर इज डाइजेस्टिव सिस्टम, तो उसके अंदर जो सेल्स प्रेजेंट होंगे वो डाइजेशन का काम करेंगे। अगर मेरे पास सेल्स है मेरे, अ, कोई भी एक्सक्रीशन में, तो वो एक्सक्रीशन का काम करेंगे। तो हर एक हमारी बॉडी में स्पेसिफिक सेल्स होते हैं जो कि फंक्शन परफॉर्म करती हैं। सेकेंड हमारा जो फंक्शनल यूनिट है वो क्या बोलती है, एक तो ये फंक्शंस परफॉर्म करते हैं, they perform functions. Second thing is कि जो सेल होती है वो सबसे छोटी यूनिट है जो कि इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकती है। मतलब इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट और भी चीजें कर सकती है, बट अगर मैं बात करूँ कि स्मॉलेस्ट यूनिट कौन है, स्मॉलेस्ट यूनिट इज सेल, सबसे छोटी यूनिट है ये।
सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है ये, जो कि इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस शो करती है। We show independent existence so ये डेफिनेशन हमारे सेल की होती है that is structural and functional unit of life मतलब ये जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उसके अंदर स्ट्रक्चर का काम करते हैं स्ट्रक्चर बनाती है प्लस ये कोई ना कोई फ़ंक्शन परफॉर्म करती है। और ये सबसे छोटी यूनिट है जो कि इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस शो करती है। अब on the basis of cell की किसी ऑर्गेनिज्म के पास एक सेल है या दो सेल है, उस बेसिस पे हमने ऑर्गेनिजम्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया है। उस कैटेगरी के बारे में देखते हैं। तो दो टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं। एक होते हैं हमारे पास यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स और एक होता है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स। दोनों के बारे में डिफरेंस देखते हैं। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके पास एक ही सेल प्रेजेंट होता है which contain only single cell सिर्फ़ एक ही सेल होगा इनके पास, इनको हम बोलते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स। और कुछ होते हैं जिनके पास बहुत सारे सेल्स होते हैं, मेनी सेल्स, उसको हम बोलते हैं multi cellular. For example humans, हमारे अंदर बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट है तो वी आर मल्टी सेलुलर. तो ऑर्गेनिजम्स दो टाइप के होते हैं on the basis of cell. Single cell है तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होगा, अगर बहुत सारे सेल है तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होगा। तो अगर मैं एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात करूँ, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, अब यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के पास एक ही सेल प्रेजेंट है, बट ये सेल क्या कर सकता है, इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस शो कर सकता है, मतलब पूरे ऑर्गेनिज्म को इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करवा सकता है, मतलब एक सेल भी कैपेबल है इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस के लिए। तो जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकते हैं, बेशक उनके अंदर एक ही सेल है but they can independently exist, वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्टेंस शो करते हैं और वो अपने पूरी लाइफ के एसेंशियल फंक्शन भी परफॉर्म करते हैं एक सेल की मदद से ही, perform essential functions of life, essential functions of life. एक सेल ही कैपेबल होता है ये सब काम करवाने के, इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस भी शो करवाने के और एसेंशियल फंक्शंस भी परफॉर्म कराने के, एक सिंगल सेल ही कैपेबल होता है। अब क्या हुआ, सेल में जब स्टार्टिंग हुई, जब सेल का थोड़ा सा पता लगा तो उस टाइम पे इतना ज्यादा माइक्रोस्कोप नहीं डिस्कवर हुआ था, तो उस टाइम पे जब सिर्फ लाइट माइक्रोस्कोप था, कंपाउंड माइक्रोस्कोप था, तो इतना डिटेल स्ट्रक्चर हम नहीं स्टडी कर पाते थे। बट धीरे धीरे क्या हुआ, जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आया, due to discovery of electron microscope detailed structure पता लगा सेल का, जिसको आने वाले हम लेक्चर्स में देखेंगे। डिटेल्ड स्ट्रक्चर पता लगा सेल का due to discovery of electron microscope. Electron microscope ने सेल में जितने भी ऑर्गेनलीज थी उन सबका पता करवाने में मदद करा। कंपाउंड या फिर लाइट माइक्रोस्कोप की हेल्प से ये सब पॉसिबल नहीं था, बिकॉज उससे हमें डिटेल स्ट्रक्चर पता नहीं लगता। बट अगर मैं बात करूँ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की, इसकी वजह से हमें डिटेल्ड स्ट्रक्चर पता लगा, क्योंकि ये हमें डिटेल स्ट्रक्चर पता करवाता है सेल का।
नेक्स्ट हम बात करेंगे कुछ डिस्कवरीज के बारे में। तो सबसे पहले हम बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि क्या क्या कैसे कैसे डिस्कवर हुआ। तो सबसे पहले हमारे पास क्या डिस्कवर हुआ, एक डेड सेल डिस्कवर हुआ। डेड सेल हमारा डिस्कवर किया रॉबर्ट ब्राउन ने, रॉबर्ट हुक ने, सॉरी रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले एक डेड सेल को डिस्कवर किया। कहाँ से डिस्कवर किया था उसने? बार्क से डिस्कवर किया था। जो एक पेड़ का छाल होता है, बार्क होता है, वहाँ से उसने एक डेड सेल को डिस्कवर किया। That is, that is by Robert Hooke. Second is Anton von Leeuwenhoek. इसने डिस्कवर किया एक लाइव सेल को। It was discovered by Anton von Leeuwenhoek. इसने सबसे पहले क्या डिस्कवर किया? एक लाइव सेल, एक जिंदा सेल को डिस्कवर किया। डेड सेल सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर किया from the bark of the tree. Tree का जो छाल होता है वहाँ से डिस्कवर किया था। उसके बाद आते हैं हमारे पास रॉबर्ट ब्राउन। रॉबर्ट ब्राउन ने सबसे पहले न्यूक्लियस को डिस्कवर किया। सेल के अंदर एक ऑर्गेनेली प्रेजेंट होती है, that is nucleus, जो कि पूरे सेल को कंट्रोल करके रखती है बिकॉज इसके अंदर जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है। तो इसको सबसे पहले रॉबर्ट ब्राउन ने डिस्कवर किया और इसने इसको डिस्कवर किया था फ्रॉम द रूट सेल। जो प्लांट की रूट्स होती है उसके सेल से इसने इसको न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था। तो ये तीन डिस्कवरी आपको याद रखनी है, इससे ज्यादा आपको याद नहीं रखनी। रॉबर्ट हुक ने डेड सेल को डिस्कवर किया था from the bark of the tree. Anton von Leeuwenhoek ने सबसे पहले लाइव सेल को डिस्कवर किया था एंड रॉबर्ट ब्राउन ने सबसे पहले न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था from the root cells. Next हम बात करते हैं Cell Theory की। तो ये था हमारा इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि Cell Theory हमारी क्या बोलती है। तो Cell Theory का कंसेप्ट सबसे पहले हमारे किसने दिया था? It was given by Schwann and Schleiden. Schwann and Schleiden ने सबसे पहले Cell Theory का कंसेप्ट दिया था। तो दोनों की हम थ्योरी देखते हैं, इन्होंने इंडिविजुअली काम किया था और बाद में ये सेम कंक्लूजन पे आए थे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं श्लीडेन की। ये एक जर्मन बोटनिस्ट थे, जर्मन बोटनिस्ट थे ये श्लीडेन, और इन्होंने सबसे पहले बोटनिस्ट थे तो इन्होंने प्लांट पे काम किया था। तो इन्होंने काम किया था प्लांट्स के ऊपर। तो इन्होंने देखा कि जो प्लांट्स होते हैं वो सेल से मिलके बने होते हैं। जो प्लांट्स होते हैं they are composed of cells. जो प्लांट्स होते हैं हमारे they are composed of cells and tissue. Cells और टिश्यू से मिलके कंपोज्ड होते हैं हमारे प्लांट्स। ये बोला था हमारे जर्मन बोटनिस्ट ने, दैट इज श्लीडेन। उसके बाद हम हमारे पास आते हैं सेकंड इज श्वान।
ये एक ब्रिटिश जूलॉजिस्ट थे, ही वॉज ब्रिटिश जूलॉजिस्ट, मतलब ये एनिमल्स पे काम करते थे, जूलॉजिस्ट थे तो ये एनिमल्स पे काम करते थे। तो इन्होंने डिस्कवर किया, इन्होंने दोनों पे काम किया, इन्होंने प्लांट पे भी थोड़ा सा काम किया और एनिमल पे तो इनका मेन फोकस था ही। तो इन्होंने देखा कि जो एनिमल्स होते हैं, जो एनिमल्स होते हैं इनके पास एक आउटर लेयर प्रेजेंट होती है। जो एनिमल सेल होते हैं, एनिमल सेल्स के पास एक आउटर लेयर प्रेजेंट होती है, that is called as plasma membrane, उसको हम बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। बट जो हमारे पास प्लांट होते हैं, तो हमारे पास प्लांट्स होते हैं, इनके पास ये, इनके पास आउटर लेयर के बाहर भी एक लेयर प्रेजेंट होती है जिसको हम बोलते हैं सेल वॉल। ये चीज एनिमल में नहीं थी। इन्होंने दो चीजें देखी, इन्होंने एनिमल सेल में देखा कि एनिमल सेल के पास जो सबसे बाहर वाली लेयर है उसको हम बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। बट इन्होंने देखा कि प्लांट्स के पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर भी एक लेयर प्रेजेंट है जिसको हम बोलते हैं सेल वॉल। तो इनकी ये डिस्कवरी थी। तो इन्होंने बोला कि जो ये सेल वॉल है ये यूनिक फीचर है प्लांट का, ये एनिमल में नहीं मिलेगा, ये आपको सिर्फ प्लांट में ही मिलेगा। तो इन्होंने ये बोला कि सेल वॉल जो है वो एक यूनिक फीचर है plant, it is the unique character या फिर यूनिक फीचर है किसका, प्लांट का। ये आपको एनिमल में नहीं दिखेगा। एनिमल के अंदर सबसे बाहर वाली लेयर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी, बट अगर मैं प्लांट्स की बात करूँ तो प्लांट्स के बाहर आउटर लेयर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके बाहर भी एक लेयर प्रेजेंट होती है सेल वॉल, जो कि एक यूनिक करेक्टर है प्लांट्स का। ये सिर्फ आपको प्लांट सेल में ही देखने को मिलेगा, एनिमल सेल में देखने को नहीं मिलेगा। तो आगे, आगे हम बात करते हैं, तो ये तो हमारी बात होगी श्लीडीन एंड शिवान की, जिन्होंने प्लांट और एनिमल के बीच में डिफरेंस दिया कि हाँ एनिमल के पास सबसे बाहर प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लांट्स के बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर भी एक लेयर है that is called as cell wall. But ये, ये चीज नहीं बता पाए कि पहला सेल कहाँ से आया। दे डजेंट, इनका क्या डिसएडवांटेज था, क्या इनकी जो थ्योरी थी इसका क्या डिसएडवांटेज था कि इन्होंने ये नहीं बता पाए कि नए सेल कैसे बनते हैं, फॉर्मेशन ऑफ न्यू सेल्स, कि हमारे जो नए सेल्स होते हैं वो कैसे बनते हैं, ये इस बारे में नहीं बता पाए श्लीडीन एंड शिवान। तो उसके बाद हमारे पास थर्ड साइंटिस्ट आते हैं, that is Rudolf Virchow. Rudolf Virchow, इन्होंने कंसेप्ट दिया that was omnis cellula e cellula, very important, यहाँ से हर बार क्वेश्चन आता है इस चैप्टर से। इन्होंने कंसेप्ट दिया ओमनिस सेलुला ई सेलुला। इन्होंने बोला कि जो नए सेल्स आते हैं, इसका क्या मतलब होता है ओमनी सेलुला ई सेलुला, इसका मतलब होता है कि जो हमारे नए सेल्स बनते हैं वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से बनते हैं। इसका मतलब होता है formation of new cells जो नए सेल्स होते हैं वो कहाँ से बनते हैं? प्री एग्जिस्टिंग सेल्स ही बनते हैं। Formation of new cells from pre existing cell. तो इन्होंने Cell Theory को मॉडिफाई किया, दिया हमारे श्लीडेन एंड श्वान ने ही था, बट वो फॉर्मेशन ऑफ न्यू सेल का कंसेप्ट नहीं दे पाए थे श्लीडेन एंड श्वान। देन हमारे पास रुडोल्फ विर्चो और विर्चो आए, इन्होंने क्या दिया? ओमनी सेलुला ई सेलुला दिया। दैट इज जो नए सेल्स होते हैं वो प्री एग्जिस्टिंग, पहले वाले सेल के डिवाइड करने से ही नए सेल्स बनते हैं। It was given by Rudolf Virchow, that is omni cellula e cellula. तो अगर मैं फीचर्स की बात करूँ Cell Theory की, अगर मैं कंक्लूड करूँ कि Cell Theory क्या बोलती है, तो first point will be Cell Theory कहती है कि जो सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, all living organisms are composed of cells, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म सेल से मिलके ही बने होते हैं। सेकंड इन्होंने बोला कि जो ऑल सेल्स होते हैं, सारे सेल्स होते हैं, वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही आते हैं, that is omni cellula e cellula, all cell arise from pre existing cells. तो ये थ्योरी हमारी है Cell Theory, that is all living organisms are composed of cells, और जो सेल्स होते हैं वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही आते हैं, that is omni cellula e cellula. So it was modified by Rudolf Virchow. Rudolf Virchow ने इसको मॉडिफाई किया था, बट इसमें भी एक एक्सेप्शन है, इसमें भी एक एक्सेप्शन है, दैट इज वायरसेस। वायरसेस का हमारा यहाँ पे एक्सेप्शन आता है। जो वायरसेस होते हैं ये इसको, ये इसको मतलब फॉलो नहीं करते, that is all living organisms are composed of cells and all cells arise from pre existing cells. जो वायरसेस होते हैं ये लिविंग भी नहीं होते, नॉन लिविंग भी नहीं होते, ये कनेक्टिंग लिंक होते हैं लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में। ना ये लिविंग होते ना ये नॉन लिविंग होते, they are connecting link between living and non living. Living और नॉन लिविंग के बीच में ये कनेक्टिंग लिंक होते हैं, और ये हमारा एक्सेप्शन रहता है Cell Theory का। Viruses are the exception of Cell Theory. ये कनेक्टिंग लिंक होते हैं between living and non living. तो this is all about the introduction, and then हमने पढ़ा कि Cell Theory क्या होती है। थोड़ा सा और अब हम क्या करेंगे, सेल का ओवरव्यू लेंगे कि एक सेल के अंदर होता क्या क्या है, क्या क्या ऑर्गेनलीज होती है, क्या क्या उसका अंदर साइटोप्लाज्म होता है, क्या उनका रोल होता है, किस किस शेप के आपको वायरसेस देखने को मिल सकते हैं, किस किस साइज के आपको वायरसेस देखने को मिल सकते हैं। तो इन सब के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे दो सेल्स के बारे में, मैं यहाँ पे बात करूंगी। एक हम लेंगे यहाँ पे एक अनियन सेल ले लेते हैं। अनियन सेल है तो we are talking about plant cell, right. हम यहाँ पे प्लांट सेल के बारे में बात कर रहे हैं। और सेकंड हम ले लेते हैं ह्यूमन का चिक सेल, जो हमारे यहाँ पे चीक होते हैं, अंदर से एक सेल लेंगे, ह्यूमन चिक सेल।
तो ये बात होगी हमारे पास एक अनियन सेल की और एक ह्यूमन चिक सेल की, ठीक है? इन दोनों के बारे में बात करते हैं कि क्या क्या डिफरेंस हम देखने को मिलेगा। अगर मैं एक अनियन सेल की बात करूँ because it is a plant cell तो इसके बाहर सबसे आउटर लेयर प्रेजेंट होगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर भी एक होगी सेल वॉल इसके बाद सबसे बाहर होगी सेल वॉल और इसके सेल वॉल के अंदर प्रेजेंट होगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन सबसे बाहर होगी सेल वॉल सेल वॉल के अंदर इनर की साइड प्रेजेंट होगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन बट अगर मैं एक ह्यूमन चिक सेल की बात करूँ तो इसके अंदर हमारे outer layer that is cell wall नहीं होगी। तो इसके बाद सिर्फ़ एक ही सेल वॉल होगी only one only one layer present होगी, जिसको हम बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन इसके पास सेल वॉल नहीं होगी। तो इससे पता लगता है कि जो एनिमल सेल्स होते हैं, उनके पास सेल वॉल नहीं होती। बट जो हमारे प्लांट सेल होते हैं, उनके पास सेल वॉल प्रेजेंट होती है। सो, ये दोबारा से यही बताता है कि जो सेल वॉल होती है, ये एक यूनिक करेक्टर है प्लांट सेल का। ये आपको एनिमल में ह्यूमंस में देखने को नहीं मिलेगा, ये सिर्फ़ आपको प्लांट्स में ही देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक सेल के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है। एक सेल के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो for example this this is my cell ये एक सेल है। तो सेल के अंदर एक डेंस स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा, एक डेंस मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा, डेंस मेम्ब्रेनस, जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियस। अब on the basis of nucleus कि किसी के पास न्यूक्लियस है या नहीं, अब हमारे पास दो टाइप के सेल आते हैं। दो टाइप के सेल आते हैं। एक होता है हमारे पास प्रोकैरियोटिक सेल और एक आते हैं यूकैरियोटिक सेल। एक होते हैं प्रोकैरियोटिक सेल और एक होते हैं eukaryotic cell. On the basis of कि उसके अंदर न्यूक्लियस है या नहीं। अगर किसी भी सेल के पास ये मेम्ब्रेन, डेंस मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर नहीं है, उसको हम बोलेंगे प्रोकैरियोटिक। इसके पास न्यूक्लियस नहीं होता, इसके पास ये डेंस मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर नहीं होता, इसको हम बोलेंगे prokaryotic cell. Second is eukaryotic cell. Eukaryotic cell के पास न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, इट कंटेन न्यूक्लियस. इसके पास एक डेंस मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होगा, न्यूक्लियस होगा, that is called as eukaryotic cell. अब हम सबको पता है कि जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल स्टोर रहता है, डीएनए स्टोर रहता है। अब प्रोकैरियोटिक के पास न्यूक्लियस नहीं है, तो इसका जो जेनेटिक मटेरियल होगा वो साइटोप्लाज्म, दिस इज साइटोप्लाज्म. ये जो आपको खाली जगह दिख रही है, एरिया दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म। तो जो प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं इसके पास न्यूक्लियस नहीं होता, तो इसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो साइटोप्लाज्म में ही स्कैटर रहता है। जेनेटिक मटेरियल जो इसका होता है साइटोप्लाज्म में ही स्कैटर रहता है, क्योंकि इसके पास न्यूक्लियस नहीं है। बट यूकैरियोटिक सेल के पास न्यूक्लियस है, तो इसका जो जेनेटिक मटेरियल होगा वो न्यूक्लियस के अंदर रहेगा।
और भी डिफरेंस होते हैं प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल के बारे में, बट इसके बारे में हम आने, आगे आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे कि और क्या डिफरेंस होता है। अभी आपको बस इतना याद रखना है कि प्रोकैरियोटिक सेल के पास न्यूक्लियस नहीं होता, इसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो साइटोप्लाज्म में स्कैटर रहता है, और यूकैरियोटिक सेल के पास न्यूक्लियस होता है तो इसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो न्यूक्लियस में ऑर्गेनाइज रहता है। एक डिफरेंस की और बात कर लेते हैं हम प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में। अगला डिफरेंस है कि जो हमारे प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं इनके पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली नहीं होती, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली नहीं होती, बट इनके पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होती है। इनके पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होती है। मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली कौन सी होती है? वो ऑर्गेनली जिसके पास मेम्ब्रेन हो। इसमें कुछ कुछ ऑर्गेनलीज आती है, सारी नहीं आती, जैसे कि क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया, ये सब प्रोकैरियोटिक सेल के पास नहीं होता। यूकैरियोटिक सेल के पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होती है। इसके पास क्लोरोप्लास्ट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है, न्यूक्लियस होता है, सब कुछ होता है। प्रोकैरियोटिक के पास कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली नहीं होती। मेम्ब्रेन लेस ऑर्गेनली इसके पास होती है, दैट इज राइबोसोम्स। राइबोसोम आपको दोनों में देखने को मिलेंगे because ribosome is a non membrane bound organelle, but इसके पास जो प्रोकैरियोटिक सेल है इसके पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली नहीं होगी, यूकैरियोट्स के पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होगी। नेक्स्ट हम थोड़ी सी बात करते हैं कि साइटोप्लाज्म क्या होता है। Next will be cytoplasm. Okay, तो हमारा जो ये साइटोप्लाज्म होता है ये एक, इसके अंदर फ्लूइड प्रेजेंट होता है जो कि मैट्रिक्स की तरह काम करता है। तो हमारा साइटोप्लाज्म इज अ फ्लूइड जो कि मैट्रिक्स की तरह काम करता है, और ये एक मेन एरिया होता है जहाँ पे सारी सेलुलर एक्टिविटीज होती हैं। This is the main area जहाँ पे सारी सेलुलर एक्टिविटीज देखने को मिलेंगी। तो अगर मैं साइटोप्लाज्म की बात करूं, इसमें आपको दो ही पॉइंट्स याद रखने हैं। First is it is a fluid matrix, this is the main area जहाँ पे आपको सारी सेलुलर एक्टिविटीज देखने को मिलेंगी। इसकी वजह से ही हमारा जो सेल है वो लिविंग स्टेट में रहता है। इसकी वजह से ही हमारा जो सेल होगा वो एक लिविंग स्टेट में रहेगा because of cytoplasm. So it is a fluid matrix, it contains, it help in the cell to maintain in a living state, and इसके अंदर ही हमारा क्या होगा, सारी सेलुलर एक्टिविटीज होंगी सेल की। नेक्स्ट हम बात करते हैं डिफरेंट शेप्स ऑफ सेल। अब सेल की भी डिफरेंट डिफरेंट शेप्स होती हैं। फॉर एग्जाम्पल हम देख सकते हैं यहाँ पे शेप्स मैंने यहाँ पे लगाई हुई है image. First is red blood cell. जो हमारे अंदर रेड ब्लड सेल्स होते हैं, जो कि हमारे प्लाज्मा में प्रेजेंट होते हैं, ब्लड में प्रेजेंट होते हैं, इसके अंदर ये किस शेप के होते हैं, राउंड और बाई कनकेव शेप के होते हैं। They are round and biconcave. आपको ये राउंड भी दिख जाएँगे, स्फेरिकल भी दिख जाएँगे, गोल भी दिख जाएँगे और बाई कनकेव थोड़े से ऐसे भी दिख जाएँगे।
This is biconcave shape. तो आपको ये दो शेप देखने को मिलेगी रेड ब्लड सेल्स की। Second is white blood cells. White blood cells हमारे होंगे एमीबॉइड शेप। एमीबॉइड शेप कैसी होती है? जैसे हम हमारा अमीबा होता है, अमीबा की कोई भी शेप नहीं होती है, इरेगुलर शेप होती है, वो किसी भी शेप का हो सकता है, ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है। ऐसे ही हमारे जो व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं इनकी कोई भी शेप नहीं होती है, किसी भी शेप के हो सकते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा अमीबॉइड शेप, कोई भी शेप के हो सकते हैं। Third type is columnar epithelial cells. ये हमारे थोड़े से लंबे होते हैं और नैरो होते हैं, they are long and narrow. अच्छा, ये आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? ये आपको एक एग्जांपल लिख लो, यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे इंटेस्टाइन, ये आपको इंटेस्टाइन में देखने को मिल सकते हैं। Second is nerve cell. Nerve cell हमारे ब्रांच होते हैं और थोड़े से लंबे होते हैं, ब्रांच होते हैं और लंबे होते हैं, ये आपको देखने को मिलेंगे ब्रेन में, ये आपको ब्रेन में देखने को मिलेंगे। Third, fourth is tracheids. Tracheids जो सेल्स होते हैं वो हमारे इलोंगेटेड होते हैं, ये हमारे जाइलम का पार्ट होते हैं, प्लांट के अंदर जो जाइलम होते हैं उसका पार्ट होते हैं हमारे tracheids. And last is mesophyll cells. Mesophyll cells हमारे राउंड होते हैं और ओवल होते हैं और ये आपको लीफ में देखने को मिलेंगे। तो हमने देखा डिफरेंट डिफरेंट शेप्स होती हैं सेल की, red blood cells round and biconcave, white blood cells irregular shape, amoeboid shape, columnar epithelial cells long होते हैं, नैरो होते हैं, नर्व सेल्स ब्रांच होते हैं, लंबे होते हैं, ब्रेन में होते हैं, ट्रैकियाड सेल्स जाइलम का पार्ट बनाते हैं, इलोंगेटेड शेप होती है इनकी, लंबी शेप होती है। एंड मेसोफिल सेल्स अगेन हमारे राउंड होते हैं, ओवल होते हैं और ये हमारे लीफ में देखने को मिलते हैं। सो लास्ट इज की अब हम बात करते हैं कि हमने शेप्स तो देख ली डिफरेंट डिफरेंट सेल्स की, अब हम इनका साइज देखते हैं। So first will be mycoplasma. Mycoplasma, mycoplasma सबसे छोटा सेल है, smallest cell, very important point. Question आता है कि सबसे छोटा सेल कौन सा है, दैट इज माइकोप्लाज्मा। इसका जो साइज रहता है वो 0.1 से लेके 0.3 माइक्रोमीटर का रहता है, 0.1 to 0.3 micrometer. Second is bacteria. Mycoplasma is also bacteria, but ये अलग कैटेगरी है बैक्टीरिया की क्योंकि ये काफी ज्यादा छोटा होता है। सेकंड इज बैक्टीरिया। बैक्टीरिया हमारा 3 टू 5 माइक्रोमीटर साइज का आपको देखने को मिलेगा। Next is ostrich egg. Ostrich egg ये सबसे बड़ा लार्जेस्ट सिंगल आइसोलेटेड सेल है, सबसे बड़ा सिंगल आइसोलेटेड सेल है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ह्यूमन के आरबीसी का, ह्यूमन के आरबीसी का, जिसको हम एरिथ्रोसाइट भी बोलते हैं।
और इसका जो डायमीटर रहता है वो सेवन नैनोमीटर इसका डायमीटर रहता है। डायमीटर इसका सेवन नैनोमीटर रहता है। Next is nerve cells. Nerve cells हमारे सबसे बड़े, सबसे लॉन्गेस्ट सेल है ह्यूमन में। अगर मैं ह्यूमन की बात करूँ तो ये सबसे लॉन्गेस्ट सेल है। तो ये डिफरेंट हमारे साइजेस हैं उसके सेल्स के। माइकोप्लाज्मा सबसे छोटा सेल है 0.1 टू 0.3 माइक्रोमीटर, बैक्टीरिया 3 टू 5 माइक्रोमीटर। ओस्ट्रिच का जो एग होता है दैट इज सबसे लार्जेस्ट सिंगल आइसोलेटेड सेल है। Human RBC is 7 micrometer diameter and nerve cell सबसे बड़ा, सबसे लॉन्गेस्ट सेल है ह्यूमन का। So I guess we are done with the introduction and the cell theory. थोड़ा सा एक बार ब्रीफ में देख लेते हैं कि आज हमने इस लेक्चर में क्या क्या देखा। तो जो सेल होता है वो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है। ये सभी ऑर्गेनिज्म का स्ट्रक्चर और फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। अगर किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर एक ही सेल है तो उसको हम बोलेंगे यूनिसेलर, अगर बहुत सारे सेल है तो मल्टी सेलर। नेक्स्ट हमने देखा कि यूनिसेलर ऑर्गेनिजम्स जिसके पास सिर्फ एक ही सेल होता है वो भी इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है, वो भी एसेंशियल फंक्शंस अपनी लाइफ के परफॉर्म कर सकता है। बट स्टार्टिंग में क्या हुआ, कंपाउंड माइक्रोस्कोप था तो डिटेल स्ट्रक्चर नहीं पता लगा सेल का, बट जैसे ही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आया डिटेल स्ट्रक्चर का पता लगा सेल का। नेक्स्ट इज फिर हमने देखा कि कुछ डिस्कवरीज देखी हमने। तो सबसे पहले डेड सेल डिस्कवर किया था रॉबर्ट हुक ने from the bark of the tree, जो ट्री की छाल होती है वहाँ से डिस्कवर किया। लाइव सेल सबसे पहले एंटोन वॉन लियोवेनहुक ने देखी एंड सबसे पहले न्यूक्लियस को डिस्कवर किया from the root cell by Robert Brown. Next हमने बात करी Cell Theory की। तो Cell Theory सबसे पहले हमारे श्लीडीन और शिवान ने दी थी। श्लीडीन जो कि एक जर्मन बोटनिस्ट थे, इन्होंने प्लांट्स पे काम किया और इन्होंने बोला कि जो सेल्स प्लांट्स होते हैं वो सेल्स और टिश्यू से मिलके बने होते हैं। शिवान ने, शिवान वाज ब्रिटिश जूलॉजिस्ट, तो इन्होंने एनिमल्स पे काम किया, बट इन्होंने साइड बाय साइड प्लांट से भी उसको कंपेयर किया। तो इन्होंने देखा कि जो एनिमल्स होते हैं उनके पास सिर्फ आउटर लेयर प्रेजेंट होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, बट जो प्लांट्स होते हैं उनके पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जो प्लांट्स होते हैं उनके पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर भी एक एक्स्ट्रा लेयर होती है, दैट इज सेल वॉल। तो हमारा जो सेल वॉल होता है ये एक यूनिक फीचर होता है प्लांट्स का, ये एनिमल्स में देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद बट इनका क्या डिसएडवांटेज था कि ये नहीं बता पाए थे कि नए सेल्स कैसे बनते हैं, इसीलिए फिर रुडोल्फ विर्चो आए जिन्होंने बोला ओमनी सेलुला ई सेलुला, वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारे पास जो नए सेल्स होते हैं वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से बनते हैं। सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म सेल से मिलके बने होते हैं और सारे सेल्स प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही आते हैं, बट इसका एक एक्सेप्शन है दैट इज वायरस। वायरस एक कनेक्टिंग लिंक है between living and non living. उसके बाद हमने देखा कि अनियन और हमने ह्यूमन चिक सेल को कंपेयर किया। हमने अगेन ये देखा कि प्लांट सेल के अंदर सबसे बाहर लेयर होती है सेल वॉल, बट ह्यूमन के अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। तो अगेन ये, ये बताता है कि जो सेल वॉल होती है ये एक यूनिक फीचर है प्लांट सेल का। नेक्स्ट हमने देखा कि जो सेल होता है उसके अंदर डेंस मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है जिसको हम न्यूक्लियस बोलते हैं।
वो सेल्स जिनके पास न्यूक्लियस नहीं है उसको हम बोलेंगे प्रोकैरियोटिक सेल, और जिसके पास न्यूक्लियस है उसको हम बोलेंगे यूकैरियोटिक सेल्स। अब प्रोकैरियोटिक सेल जिसके पास न्यूक्लियस नहीं है उसका जो जेनेटिक मटेरियल होगा वो साइटोप्लाज्म में ही स्कैटर्ड रहेगा, बट यूकैरियोटिक का न्यूक्लियस में रहेगा। जो साइटोप्लाज्म होता है वो एक फ्लूइड मैट्रिक्स है और एक मेन एरिया है फॉर सेलुलर एक्टिविटीज, और यही जो है सेल को एक लिविंग स्टेट में रखता है। उसके बाद हमने डिफरेंट शेप्स देखी, RBCs round biconcave, white blood cells irregular, columnar epithelial cells long and narrow, brain cells, nerve cells branch long, tracheids elongated, mesophyll cells round and oval. Then हमने डिफरेंट साइजेस देखे, जैसे माइकोप्लाज्मा सबसे छोटा सेल है, ओस्ट्रिच एग सबसे बड़ा सिंगल सेल है, और नर्व सेल सबसे लॉन्गेस्ट सेल है। So this is all about the introduction, and हमने इंट्रोडक्शन देखा एंड हमने देखा कि Cell Theory हमारी क्या कहती है। नेक्स्ट सेशन में जो हमारा नेक्स्ट क्लास रहेगा इसी का, that will be prokaryotic cell. हम प्रोकैरियोटिक सेल का डिटेल पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर के अंदर। सो आई होप आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इंफॉर्मेटिव लगी, तो please do subscribe and like my video. Thank you so much.